Welcome दोस्तों, Gyan Times में आपका स्वागत है। आज हम चाणक्य नीति द्वारा कुछ बातें बताने जा रहे हैं। चाणक्य जी में बताया गया है कि मृत्यु के कारणों से कैसे बचें या मृत्यु के क्या कारण हो सकते हैं। श्लोक इस प्रकार है। दुष्ट भार्या शठ मित्रम प्रतश्चोदायकः ससर्पे ग्रहे वासो मृत्युरेव न संशय। अर्थात चाणक्य कहते हैं, दुष्ट पत्नी, शठ मित्र, उत्तर देने वाले सेवक तथा सांप वाले घर में रहना ये मृत्यु के कारण है, इसमें संदेह नहीं है। आचार्य चाणक्य कहना चाहते हैं कि ये चार चीज़ें किसी भी व्यक्ति के लिए जीती जाती मृत्यु के समान हैं। दुष्चरित्र पत्नी, दुष्ट मित्र, जवाब देने वाला अर्थात मुंह लगा नौकर, इन सबको त्याग देना चाहिए। घर में रहने वाले सांप को भी कैसे भी मार देना चाहिए। ऐसा ना करने पर व्यक्ति के जीवन को हर समय खतरा बना रहता है, क्योंकि किसी भी सदगृहस्थ के लिए उसकी पत्नी का दुष्ट होना मृत्यु के समान है। वह व्यक्ति आत्महत्या करने को विवश हो जाता है। वह वह स्त्री सदैव व्यक्ति के लिए दुख का कारण बनी रहती है। इसी प्रकार नीच व्यक्ति धूत अगर मित्र के रूप में आपके पास आकर बैठता है तो वह आपके लिए अहितकारी ही होगा। सेवक या नौकर भी घर के गुप्त जा, भेद जानते हैं। वह भी यदि स्वामी की आज्ञा का पालन करने वाले नहीं हैं तो मुसीबत का कारण हो सकते हैं। उसे भी हर सावधानी बरतनी पड़ती है। तो दुष्ट स्त्री, छली मित्र व मुंह लगा नौकर कभी भी समय पड़ने पर धोखा दे सकते हैं। अतः ऐसे में पत्नी को आज्ञाकारी व पतिव्रता होना चाहिए, मित्र को समझदार व विश्वसनीय होना चाहिए और नौकर को स्वामी के प्रति श्रद्धावान होना चाहिए। इसके विपरीत होने पर कष्ट ही कष्ट है। इनसे व्यक्ति को बचना ही चाहिए, वरन ऐसे व्यक्ति कभी भी मृत्यु को ग्रास हो सकते हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट पे कमेंट करें, बेल आइकन पे क्लिक करें। धन्यवाद।